नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा। जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं जल्द से जल्द जुड़ें ताकि ये महत्वपूर्ण जानकारी आप तक लाएं। अ, मामला जो है, मामला सामने जो आ रहा है, ये Bakshi Nagar Police Station का मामला सामने आ रहा है। लगातार अगर बात करें प्रशासन और सरकार की ओर, ओर से जितने भी भ्रष्टाचारी, अ, ऑफिसर हों या, अ, इदारे हों जिनमें वो लोग काम कर रहे हों, लगातार अब उन पर लगाम कसने का काम शुरू हो चुका है। चाहे वो, अ, जिस तरह से पिछले दिनों की अगर बात करें, अ, कई लोगों के घरों पर इस तरह से छापामारी चलती रही ACB द्वारा। और जो बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही जम्मू के Bakshi Nagar Police Station से, <clears throat> अ, माफी चाहते हैं, काफ़ी बार शिकायतें भी आती हैं लोगों से, उनके काम करवाने के पैसे मांगे जाते हैं, आम जनता को, अ, हरास करने का प्रयास भी किया जाता है, चाहे वो किसी भी सरकारी इदारे में अगर जाता है, कुछ हर सरकारी इदारे में किसी तरह के करप्ट लोग ज़रूर, भ्रष्टाचारी लो, लोग ज़रूर छुपे होते हैं, जो कहीं ना कहीं अपनी, अ, ये कहेंगे कि अपनी, अ, अपनी जो कुर्सी का या अपनी ओहदे का गलत फायदा उठाते हैं। अब बताना चाहेंगे बात पूरी क्या, बात पूरी ये है कि एक ACB के रेड द्वारा जो कि Police Station Bakshi Nagar के जो ASI है, जिनका नाम मुजम्मिल है, उन्होंने किसी एक व्यक्ति को किसी केस के सिलसिले में उनसे दस हजार रुपए की रिश्वत मांगी। और उस व्यक्ति की सबसे पहले ये कहेंगे, उस व्यक्ति की हिम्मत की दाद देनी होगी, क्योंकि हम लोग ही रिश्वत को कहीं ना कहीं भ्रष्टा-, भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं। उस व्यक्ति ने अपने काम को मध्य दरकिनार करते हुए सबसे पहले उसने ACB से कांटेक्ट किया, क्योंकि लगातार एंटी करप्शन ब्यूरो आपको टेक्स्ट मैसेज भी आते हैं, मैसेज के माध्यम से अगर कोई भी आपसे रिश्वत मांगता है तो आप उन्हें संपर्क कर कर अपनी समस्या बता सकते हैं और एंटी करप्शन ब्यूरो पूरी मदद करेगा ऐसे लोगों को, ऐसा भ्रष्टाचारियों को किस तरह से शिकंजा कसा जाए। अब बताना चाहेंगे पूरी <clears throat> बात क्या है, एक व्यक्ति जिसका कोई केस था, अ, जो कि, अ, ये बताना चाहेंगे आपको Police Station Bakshi Nagar में, और उसी के चलते ये ASI, ASI जो हैं, जिनका नाम मुजम्मिल है, इन्होंने उससे, अ, जो कि डिमांड की, अ, दस हजार रुपए की, और उस व्यक्ति ने ACB से कांटेक्ट किया, ACB तक ये जानकारी दी और ACB ने पूरी तरह से एक, अ, प्री प्लान यानी जाल बिछाया कि किस तरह से इस व्यक्ति को रंगे हाथों पकड़ा जाए। उन्होंने पूरी तरह से जब ये बात ACB से हो चुकी, एंटी करप्शन ब्यूरो से हो चुकी, उनके अधिकारियों से हो चुकी, उन्होंने एक प्लान के मुताबिक उस व्यक्ति को अपने से दस हजार रुपया दिए ताकि आप उस मुजम्मिल जो ऐसा ही हैं उन्हें बुलाकर ये कहे, जाकर उन्हें ये पैसे दे जो उन्होंने रिश्वत के तौर पर मांगे हुए थे। और जब कि उनके पास जो पैसे दिए जाते हैं और वो पैसे लेकर जब भी अपनी स्कूटी पे जाते हैं सवार होकर और जो ही पुलिस स्टेशन के पास पहुंचते हैं, वो ASI Muzammil को कॉल करते हैं जो कार्यरत है इस समय Bakshi Nagar पुलिस स्टेशन में। तो वो उन्हें कॉल करते हैं, कॉल कर कर कहते हैं जनाब मैंने पैसे का इंतजाम हो चुका है, जो आपने पैसे की जो डिमांड की थी दस हजार रुपये, आप आकर पैसे ले जाइए। और जब ASI Muzammil पुलिस स्टेशन से बाहर आते हैं पैसे लेने के लिए और तुरंत ACB उन्हें धर दबोचती है। यानी लगातार हम ये कहेंगे वेल डन ACB, यानी एंटी करप्शन ब्यूरो अब लगातार शिकंजा कसे हुए इन भ्रष्टाचारियों पर। यानी आप भारी भरकम रकम लेते हैं। कई बार हमें ये कहेंगे, बार बार हमें मैसेजेस भी आते हैं कि अगर पुलिस स्टेशन में जाते हैं या किसी सरकारी इदारे में जाते हैं, उन्हीं के काम से उनके पैसे मांगे जाते हैं। हर जगह तो नहीं, कहीं पर कई जगह इस तरह के लोग बताना चाहेंगे ऐसे बहरूपिये बैठे होते हैं जो वर्दी की ओर में कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट को बदनाम करने का प्रयास करते हैं और आम जनता को हरास करते हैं। यानी अगर सरकार की तरफ से आपको भारी भरकम तनख्वाह मिलती है, भारी भरकम आप तनख्वाह लेते हो, उसके बावजूद आप इस तरह से लोगों को उन्हीं के काम का, अगर कोई काम होता है तो आप उनसे पैसा मांगते हैं। ये सबसे बड़ी बात कहेंगे, उस व्यक्ति को दाद देनी होगी उसकी हिम्मत की। अगर हर एक नागरिक, जम्मू कश्मीर का नागरिक या पूरे देश के नागरिक इसी तरह से अगर सतर्क हो जाए और इस तरह से भ्रष्टाचार के खिलाफ एक मुहिम छेड़ दें कि कहीं भी अगर आप काम करवाने जाते हैं, आपसे रिश्वत मांगी जाती है, तो आप तुरंत ACB को संपर्क करें। ACB जरूर आपकी मदद, एंटी करप्शन ब्यूरो जरूर आपकी मदद करेगा उन बहरूपियों को पकड़ने में। कई बार ऐसा होता है तहसील में जाते हैं या इस तरह की चीज़ें जो तहसील ऑफिस में जाते हैं लोग, जो काफ़ी बार हमें भी ये मैसेजेस आते हैं कि मैम हमसे इस तरह से पैसे ऐंठे जा रहे हैं, अपनी ज़मीन के कागजात निकालने के लिए काफ़ी भारी भरकम उनसे रकम की डिमांड की जाती है। हम उन लोगों से भी कहते हैं, आप अगर आप जो भी समय हमें देख रहे हैं, चाहे किसी भी इदारे में आपका कोई काम हो, किसी भी सरकारी ऑफिस में आपका काम, अगर आपसे वहाँ कोई पैसा मांगता है, आप तुरंत हम तक लाइए वो चीज़ या ACB तक संपर्क करिए। हम ज़रूर ऐसे लोगों को एक्सपोज करने में आपका प्रयास करें, आपकी मदद करेंगे, क्योंकि आपके एक छोटे पर प्रयास है। प्रधानमंत्री जी तो कहते हैं भ्रष्टाचार मुक्त जम्मू कश्मीर, भ्रष्टाचार मुक्त पूरा देश, पर देश तभी भ्रष्टाचार मुक्त होगा जब समाज के लोग एक कदम बढ़ाएंगे। क्योंकि जब हमसे कोई रिश्वत मांगता है, हम ये सोचते हैं कि दे देनी चाहिए, हमारा काम हो गया, बाद में पैसे जो ही आ जाएंगे, पैसों का क्या है, पर हमारा काम हो जाना चाहिए। ये सोचिए, जिनके पास पैसे होते हैं वो तो पैसे दे देते हैं, पर जिनके पास पैसे नहीं होते होंगे वो किस तरह से परेशान होते हैं, ना जाने कहाँ से उधार उठाते होंगे, ना जाने अपने बच्चों का पेट काट कर वो पैसे जोड़ कर तो वो अपने काम करवाने के लिए देते होंगे। तो कहीं ना कहीं हम लोगों को, समाज के लोगों का एक दायित्व बनता है इन सारी चीज़ों को दरकिनार कर कर, यानी रिश्वतखोरों के खिलाफ एक मुहिम छेड़ी जाए। यानी शर्म आती है, अफसोस भी आता है ऐसे लोगों पर।
कि उस रब ने आपको इज्जत दी है, आपको नौकरी दी है और आप गवर्नमेंट के सर्वेंट हैं, आपको इतनी भारी भरकम सरकार से तनख्वाह मिलती है और उसके बावजूद आप, यानी उस तनख्वाह से भी आपका पेट नहीं भरता, तो आप खुद सोचिए क्या 10,000 से 20,000 से आपका पेट भर पाएगा? यानी ये लालसा है, पैसे कमाने की होड़ है। तो याद रखिए, इस तरह के कमाए हुए पैसे किसी भी गरीब व्यक्ति से उसके काम के करवाने के पैसे लेना, ज़बरदस्ती उसे हरास करके पैसे लेना, ऐंठना, चाहे कोई भी किसी भी डिपार्टमेंट का व्यक्ति हो, तो कल को भगवान ना करे उन लोगों की हाएं आपके अपने परिवार पर लग जाए, कोई ऐसी अनहोनी हो जाए जिसके लिए आपको बाद में पछताना पड़े। तो हम जितने भी इस समय जनता हमें देख रही है, शीतल सिंह जी कह रहे हैं बिल्कुल भैया ठीक हूँ, जो भी हमें इस समय देख रहे हैं, आप आपसे निवेदन करते हैं, अगर आप नहीं भी ACB को बताना चाहते हैं, आप तुरंत हम तक संपर्क करें, हम जरूर मदद करेंगे। <clears throat> माजरत चाहते हैं आप लोगों की मदद करने के लिए, क्योंकि ये भ्रष्टाचार एक ऐसा गुण है जो समाज को अंदर ही अंदर खोखला करता जा रहा है और खास करके जो निचले तबके के वर्ग है, यानी कि जो गरीब वर्ग है, वो लोगों की जिंदगी बड़ी मुश्किल और मुहाल हो गई है। अगर उनके भी कहीं काम होते, कई जगह से हमें खबरें आती है कि मैम हमसे पैसा मांगा जाता है, पर लोग आगे आने से डरते हैं। आप डरिए मत, अगर आप हम तक ये बात लाते हैं, हम वो बात को बड़े ही तरीके से, सहनशीलता से, उस बात को बड़ी पोशीदा तरीके से प्रशासन सरकार तक रखें, खास करके ACB की मदद से उन लोगों को जरूर हम एक्सपोज करेंगे। आप डरिए मत। देखिए, उस व्यक्ति का एक कदम कहीं ना कहीं आज ACB ने मुजम्मिल जो है उन्हें हिरासत में लिया, ना जाने कितने और लोगों को इसी तरह से वो लूटते होंगे, कितने और लोगों को इसी तरह से वो ऐंठते होंगे, पैसा ऐंठते होंगे। यानी एक, एक पुलिस स्टेशन में बैठकर अब वर्दी, वर्दी को बदनाम कर रहे हैं, उस पुलिस स्टेशन के अधिकारियों को बदनाम कर रहे हैं, तो ये चीज़ें वाकई कहीं ना कहीं सही नहीं है। यानी ऐसे लोग समाज के लिए तो धब्बा होते हैं, कहीं वो उस जगह के लिए भी, उस कार्यालय जहाँ पे वो काम कर रहे होते हैं उनके लिए भी एक धब्बा है बहुत बड़ा। तो ऐसे आप देखना है फिलहाल मामला जो कि दर्ज हो चुका, अब पुलिस किस तरह से इस पर कार्रवाई करती है, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि जब इन लोगों को सस्पेंशन की जाती है, जो लोग इस तरह की चीज़ें करते हैं, उसके बाद फिर से वो जब बहाल होकर फिर से नौकरी पे जाते हैं, रिज्यूम ड्यूटी करते हैं, ना जाने फिर से वो इसी तरह की चीज़ें करते हो। तो इन लोगों के लिए इस तरह के सख्त पुख्ता इंतजामात होने चाहिए ताकि आने वाले समय में किसी भी गरीब से यानी पैसे ऐंठने की जुर्रत ना करें। यानी आप इस कदर लालसा में डूब चुके हैं, आप इस कदर परेशान हो चुके हैं, यानी पैसे की आपको इस कदर होड़ लग चुकी है, कुछ भी हो आपने किसी तरीके से भी लोगों से पैसा ऐंठना है। यानी आए दिन इस तरह की छापामारी हो रही है, आए दिन इस तरह के केसेस सामने आ रहे हैं। तो कोशिश कीजिए, जो भी हम बार बार अपनी जनता कहीं से भी अगर हों, आप अगर किसी भी सरकारी इदारे में जाते हैं, अगर आप किसी भी जगह जाते हैं, अगर आपको लगता है कोई आपके ही काम करने के पैसे आपसे मांग रहा है, आप सरकारी इदारे में बैठकर, सरकारी कुर्सी पर बैठकर, सरकारी दफ्तर पर बैठकर, तो आप तुरंत हमें इन्फॉर्म कीजिए, क्योंकि कई बार लगातार हमें फ़ोन आते हैं, खास करके तहसील ऑफिस से। आरएसपुरा की बात करें या आगे पीछे की बात करें, जहाँ पर डीसी ऑफिस की बात करें या हम बात करें जानीपुर तहसील ऑफिस की, मे बी आला अधिकारियों को पता भी ना हो कि उनके नाक तले ये छोटे ऑफिसर जो है क्या कर रहे हैं। तो इसकी चीज़, इस चीज़ के लिए आप हमसे ज़रूर संपर्क करें, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे, क्योंकि आपकी एक छोटी सी मदद जो कि हमारे समाज को एक नई दिशा देने का प्रयास करेगी और उन भ्रष्टाचारियों को बेनकाब करेगी जो अपनी कुर्सी का फ़ायदा उठाते हैं और आम जनता से पैसे ऐंठते हैं, उनकी मेहनत की कमाई लेना चाहते हैं उन्हीं के काम के बदले। और साथ ही साथ अपनी जनता जो भी समय में देख रहे हैं, हम आप लोगों से एक बात ज़रूर आपकी हेल्प चाहते हैं, मदद चाहते हैं अपनी जनता के लिए, क्योंकि मीडिया को जब भी कोई बुलाता है जनता, मीडिया तभी वहां तक जाती है। पर लोग ये सोचते हैं शायद मीडिया की ज़िंदगी, मीडिया कर्मियों की ज़िंदगी इतनी आसान है। मीडिया कर्मियों की ज़िंदगी इतनी आसान भी नहीं है। बिल्कुल माही कंडोत्रा जी, आपने बिल्कुल सही कहा। और मीडिया चौथा स्तंभ कहा जाता है, पर आज वही चौथा स्तंभ कहीं ना कहीं खतरे में नजर आ रहा है, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मीडिया अब हमारे हिसाब से चले, मीडिया कोई खबर दिखाए वो हमारे हिसाब से चले, चाहे कोई सियासी पार्टी हो, चाहे कोई ऑर्गेनाइजेशन हो। लोग ये चाहते हैं, आम जनता भी कई बार चाहती है कि हमारे जैसे ही, बिल्कुल हमारे जैसे लोग, यानी कि हमारी तरह मीडिया जो अपना काम करे। और कई बार ऐसा भी होता है कि मीडिया अगर कोई सच दिखाती है तो उसका भुगतान उनको ही नहीं बल्कि उनके परिवार को भी करना पड़ता है। और जिस तरह से आप देखते हैं आज के दौर में अब मीडिया को भी टारगेट किया जा रहा है, मीडिया को ही धमकियां मारने की धमकियां दी जा रही हैं। ये नई बात नहीं, पहले भी होता आया, पर अब ये जो मामले हैं, ये हालात हैं, बद से बदतर होते जा रहे हैं। पर इसका भी संज्ञान लेना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आम जनता की आवाज़ उठाना गलत है, गुनाह है, तो हम तो ये सोचते हैं जो लोग वाकई ईमानदारी से पत्रकारिता कर रहे हैं उन्हें ये पत्रकारिता ही छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि ये कहेंगे चटुरकारिता करने वाले काफ़ी लोग आपको मिल जाएंगे। क्योंकि कई एक महिला है, कोई एक महिला ने हमें कॉल किया था कि बड़े बड़े अपने आप को पत्रकार लोग कहने वाले, जो खुद को कहते हैं हम बड़ी आवाज़ बनते हैं, सबसे पहले हम ये कहेंगे हम जम्मू के वासी हैं, अपने इस देश के, सबसे पहले हम हिंदुस्तानी हैं, बाद में हम सब कुछ हैं। अब ये कहना हमारे लिए भी मजबूरी हो गया, हम कहेंगे, यानी कि ये नहीं कहेंगे कि हम ये हैं वो हैं, हम सिर्फ एक कहेंगे सबसे पहले हम हिंदुस्तानी हैं, उसके बाद सब बाद में है। कोई कुछ भी कहे उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। पर सवाल बड़ा ये है कि अब हर कोई चाहता है कि मीडिया भी उनके हिसाब से चले, और चटुरकारिता करने वाले आपको काफ़ी सारे लोग मिल जाएंगे जो ये कहेंगे, बड़ी बड़ी बातें तो करेंगे, पर वो गरीब जनता की आवाज़ नहीं उठाएंगे। वो वहीं पे उठाएंगे जिनको भारी भरकम वहाँ से उनको एड्स मिलती होंगी, या भारी भरकम उनको वहाँ पे झूठी वाहवाही मिलती होगी, या कहीं से कहीं उन्हें तोहफे मिलते होंगे बड़ी बड़ी ज्वेलर्स की शॉप पर या कहीं और जाकर। क्योंकि हम नाम तो नहीं लेंगे, पर ज़रूर ये कारकर्दगी बताएंगे, या बड़े बड़े मॉल्स में जाकर उन्हें फ्री के कपड़े मिलते हो, वो ज़रूर आपकी चतुरकारता करते होंगे। पर जिन लोगों को और अपने जो भी अपने ये कहेंगे हमें भगवान का दिया हुआ सब कुछ है, सबसे बड़ी बात है ईमानदारी। ईमानदारी होना बहुत ज़रूरी है जनाब। और आज के दौर में ईमानदार इंसान ही पिसता है ज़्यादा। ईमानदारों को ही धमकियां आती हैं, ईमानदारों को ही मारने की धमकियां आती हैं, ईमानदारों के ही मीम्स बनते हैं, ईमानदार लोगों के ही ट्रोल होते हैं, और जो चतुरकारता करते हैं, जो चमचागिरियां करते हैं, उनकी तारीफों के पुल बांधे जाते हैं। तो वक्त सबका आता, हम ये नहीं कहेंगे, किसी को टिप्पणी नहीं कहेंगे। बिल्कुल रविंदर हंस जी, आपने जो बात करें, हम आपके आज कमेंट्स भी ज़रूर अपनी जनता के लेंगे, क्योंकि आप लोगों का बिल्कुल हुआ क्या है मैम, आज कुछ परेशान लग रहे हो। रविंदर हंस जी, हम परेशान नहीं होते हैं। आप ये शुक्रिया, आपने हमारा इतना सोचा। हम परेशान इसलिए नहीं होते, हम परेशान इसलिए होते हैं कि आज के दौर में चतुरकारता करने वाले लोगों की लोग जय जयकार करते हैं। यानी जो आपके साथ, यानी जो किसी जहाँ भी जाएगा उसी के भाषा बोलेगा, और कहीं और जाएगा उसी की भाषा बोलेगा। यानी ऐसे लोग चाहिए समाज के लोगों को कि जो जहाँ पर जाएं उन्हीं के हो जाएं, बाद में उन्हीं के खिलाफ बोले, दूसरी जगह जाएं उनके खिलाफ, पहले वालों के खिलाफ बोले। तो जनाब, ये पत्रकारिता नहीं होती है, चतुरकारता होती है। तो हम माजरत चाहते हैं अपनी जनता से भी कि हम ऐसा काम कभी भी नहीं करेंगे, चाहे मुश्किलें हज़ार आएँ, हज़ार परेशानी आए, हम ये चतुरकारता का काम ना करेंगे, ना करते हैं। भले ही हम काम ये छोड़ दें, पर चतुरकारता जनाब हम नहीं करेंगे। तो हम एक पत्रकार हैं, ना कि हम किसी को सजेशन दे सकते हैं, ना कोई फैसला सुना सकते हैं। और पत्रकार का काम है जनता की आवाज़ को सामने लाना, ना कि पार्टीबाजी में डूब कर ऐसी चीज़ें करना, ना कि किसी पार्टी का हम कर सकते हैं, साथ दे सकते हैं, ना किसी पार्टी के हक के लिए बोल सकते हैं, ना किसी को कोई हम फैसला सुना सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि हमें अब ज़रूर अपनी जनता से ये कहेंगे कि जितने, अगर आप लोग भी इस चीज़ से सहमत हैं जो हम बोल रहे हैं, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि झूठ ज़्यादा दिन नहीं चलता, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। हॉस्पिटल में आयुष्मान कार्ड नहीं चला रहे हैं, प्लीज़ उस रिपोर्ट, बिल्कुल आप साहिल डोगरा जी, आप हमें इनबॉक्स में अपना नंबर कर दीजिए, हम ज़रूर आपसे संपर्क करेंगे और जिन लोगों की परेशानी है वो ज़रूर हमसे संपर्क करें। सच सच होता, बिल्कुल हफीज़ जाहिद जी, सच सच ही होता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है अगर आप सच दिखा रहे हैं तो लोग बड़ी ही जल्दी, यानी बड़ी ही जल्दी आपके लिए टिप्पणियां कर देंगे, आपके लिए पूरा, यानी पूरा आपकी लाइफ हिस्ट्री बता देंगे, यानी एकदम से आपके लिए राय कायम कर लेंगे, तो वो भी सही नहीं है। अगर आप जनता चाहती है कि आज के दौर में चटुरकारता ही चाहिए, तो लगता है हमें ये प्रोफेशन ही छोड़ देना चाहिए, क्योंकि आज के दौर में चटुरकारता ज़्यादा काम करती है, लोग उसी को पसंद करते हैं।
बिल्कुल हाफिज़ जी, बिल्कुल आप कह रहे हैं कि हम अपना ही काम पर ध्यान देते हैं, क्योंकि लोगों का काम है कि जब उनके मुताबिक नहीं चलें तो लोग बोलते हैं, जब उनके मुताबिक चलें तो लोग बड़े खुश होते हैं। कुछ लोग होते हैं ऐसे मतलब परस्त जिन्हें कहेंगे, जब ज़रूरत होती है तो मीडिया को बड़ी बड़ी वाही वाही और शाबाही करेंगे, क्योंकि हर कोई अगर नेता सियासी पार्टियों की भी बात करें तो हर कोई चाहता है कि मीडिया आकर उनकी वाह वाही करे, उनकी चतुरकारिता करे, पत्रकारिता नहीं करे, यानी कि चतुरकारिता करे। चतुरकारिता उसी को कहते हैं कि जिसके गए उसी के गुणगान करने शुरू हो गए और जो ही वहां से पलटे दूसरी जगह गए तो पहले वाले की बुराइयां करनी शुरू कर दी। ये आज चल रहा है। और अगर हम कहते हैं कि मीडिया का काम है सच दिखाना, बिल्कुल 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 आपने बिल्कुल सही कहा अश्विनी शर्मा जी, हम वही कर रहे हैं। राखी शर्मा जी धन्यवाद। राखी पत्रकार दो है जम्मू में, एक अरविंद से दूसरे आप हो। सुरिंदर भारद्वाज जी धन्यवाद आपका हाथ जोड़कर। हम ये भी नहीं कहते, हम ये बिल्कुल नहीं कहते कि हम ही हम हैं, जो हम ही हम कहने वाले हैं ना, अरे वो गुरूर में आ जाते हैं। तो गुरूर तो रावण का भी टूटा था, यानी उसकी लंका राख कर दी थी हनुमान जी की पूंछ ने, यानी कि उन पूंछ ने ही पूरी लंका को ढा दिया। जिस रावण को ये गुमान था मुझे कोई नहीं, मेरा अंत होना ही नहीं, मेरी लंका को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो ये लोग क्या चीज़ है, यानी ये जो लोग बड़ी बड़ी दावे कर रहे हैं, सब कुछ भगवान के उस ऊपर वाले के हाथ है और वो सब वॉच कर रहा है और हर एक को उनके कर्मों की सज़ा ज़रूर मिलती है। जो किसी का गलत करने का प्रयास करता है या किसी को, किसी की भी बहन बेटी को या किसी को भी परेशान करने का प्रयास करता, तो ये सोचिए यानी उनका सर्वनाश निश्चय है, यानी उनका अब सर्वनाश पास है। अगर कोई भी ऐसा करता उस भगवान के घर में देर ज़रूर है, अंधेर ज़रूर नहीं है। ये आप लोग भी जानते हैं और हम भी जानते हैं। हम कोई ये नहीं कहेंगे हम बड़े ज्ञानी हैं या करें, पर जो सच बात है हम ज़रूर आप तक रहेंगे। सुनील सिंह रायपुरिया जी, हमने इस समय उनकी बात ही नहीं की है, हम उनकी बात ही नहीं कर रहे हैं। कई जगह अपना जो हमारा एक्सपीरियंस है सुनील भाई, हम वही शेयर कर रहे हैं। हम किसी की इस समय बात नहीं कर रहे हैं। जो जैसा करेगा वैसा भरेगा, वो हमने पहले ही क्लियर कर दिया गया था। जो उस समय हुआ था शायद वो भी राजन भैया पूरी तरह से नहीं जानते या आप भी नहीं जानते, जो हम जानते हैं। फिलहाल ये चीज़ें एक ही समाज में रहना, ऐसी चीज़ें हमें शोभा नहीं देती कि अपने ही समाज के लोगों को उठकर हम टिप्पणियां करेंगे, अपने ही समाज की बहन बेटियों को इस तरह से एक है सोशल मीडिया पर वायरल कर करके फोटोग्राफ्स और मीम बनाकर करेंगे। हमारे संस्कार ऐसे नहीं, ना ही हमारे माता पिता ने, ना ही हमारे देश की सभ्यता में ऐसी चीज़ें हैं। फिलहाल ये ज़रूर कहेंगे कि हमारा जो काम है वो जैसे करते हैं हम करते रहेंगे। कोई क्या कहता है, कैसे कहता है, हमें उससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। जो भगवान ने हमें जिस चीज़ के लिए बनाया, जिस चीज़ के काम के लिए जो हमें जिम्मेदारी दी है या हमारी जनता ने हम पर विश्वास किया है, हम ज़रूर वो करेंगे। पर ये ज़रूर चीज़ कहेंगे कि जब मीडिया कर, जनता, कई बार ऐसा भी होता है कि जब ज़रूरत होती है तो 10-10 कॉल भी करेंगे, जी आइए हमें आपकी ज़रूरत है। जब मीडिया को परेशानी होती तो कोई उनकी बात सुनने को तैयार नहीं होता।
क्यों भाई? जनाब, मीडिया कर्मी क्या इंसान नहीं होते? मीडिया को दर्द नहीं होता? मीडिया का परिवार नहीं होता? मीडिया को आप कुछ कहते हो, उनको कोई बोलने का अधिकार नहीं है? यानी आप जो मर्जी धड़ल्ले से बोलें। और बाद में ये कहा जाता है एक मीडिया कर्मी की जुबान, मीडिया कर्मी के मुंह से ऐसी बात शोभा नहीं देती। भले ही आप ऐसी कोई बात करें, कर रहे हैं जिसका खमियाजा आपके साथ साथ दूसरों को भी भुगतना पड़े, और जो चीज़ें हम मीडिया में भी नहीं लाना चाहें, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं, वो चीज़ें हमारा काम नहीं है कि समाज के लोगों में नफरतें फैलाने का काम करे या दंगे फैलाने का काम करे। ये काम किसी और ने ले रखा है, उन्हीं को मुबारक। ये काम हम ना करेंगे, ना हम करना चाहते हैं, क्योंकि ये इस दुनिया में हमारा काम है आपसी तालमेल रखना, लोगों में प्यार बांटना, नफरत को, दीवारों को नहीं बोझना। बिल्कुल बिल्कुल रविंद्र हंस जी, आप सबका प्यार है, आप सबकी दुआएं हैं हमारे साथ। और कहते हैं मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। यानी उस रब के आगे, उस भगवान के आगे माता रानी के नवराते हैं। हम यही कहेंगे उन लोगों को भी सद्बुद्धि दे जो इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं और डराने का प्रयास कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। मे बी कोई शरारती तत्व भी हो, पर जिन लोगों के लिए किया जा रहा है, जिन लोगों का नाम ले लेके किया जा रहा है, उन लोगों को ये चीज़ें क्लियर करनी चाहिए ताकि कल कोई इस तरह की अगर घटना होता उन लोगों का नाम ना आए। क्योंकि जिन्होंने अच्छा किया हम यही कहेंगे, हम किसी का भी हम नाम ना लेंगे, नाम लेना चाहेंगे यहाँ पर नाम, क्योंकि हम अपना जो काम है करते रहेंगे बड़ी ही सादगी से। क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है काम करने के बाद लो, लोग ये भी कहते हैं कि हमने थोड़ी ना जनाब बुलाया था मीडिया को, हमने थोड़ी कहा था मीडिया आपकी कवरेज करे। तो जनाब मीडिया इतना वेला भी नहीं बैठा हुआ, मीडिया के पास और भी सिर्फ एक ही कवरेज नहीं, काफ़ी लोग हैं दिन भर। अभी आप देख भी रहे होंगे हमारी जनता हमें मैसेज कर रहे हैं, कई लोग हमें कॉल करते हैं, उनके पास भी जाने का हमें कई बार समय नहीं मिलता। हमें एक दो दिन के बाद ही कहने का, जम्मू की शेरनी पत्रकार हो आप, थैंक यू सुरेश बदोचर जी, आपकी बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल विशाल सिंह जी, हम आपकी बात से बिल्कुल सहमत हैं, आपने बिल्कुल ठीक कहा, everyone to maintain peace and brotherhood of Jammu, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कहा, बिल्कुल धन्यवाद अश्विनी शर्मा जी। शायद यही चीज़ें लोगों को पसंद नहीं आ रही हैं, क्योंकि हमने एक दायित्व लिया सिर्फ जनता का, बिना किसी लालच के, बिना किसी टीआरपी के लिए। क्योंकि कुछ लोग तो ऐसे भी हैं, उनको सिर्फ टीआरपी चाहिए, चाहे वो कितना भी गलत कर रहे हैं, उनको सिर्फ टीआरपी के लिए मे बी किसी के बाथरूम में भी घुस जाएं। यानी ये बड़ा सवाल है, किसी के बाथरूम में भी आप घुस जाओ, टीआरपी चाहिए। यानी किसी मासूम को आप गलत ठहरा दो, आपको टीआरपी जनाब चाहिए। तो जनाब ऐसा काम हम ना करेंगे, ना हमें इस चीज़ की इजाज़त, हमारे एथिक्स नहीं कहते हैं। बाकी लोग ये भी कहते हैं जी जना खना उठकर मीडिया मीडिया ये रमन कुमार जी कह रहे हैं।
रमन कुमार जी, हम किसी के लिए टिप्पणी नहीं करते हैं, आपको पता ही है हम किस तरह की पत्रकारिता करते हैं, ऐसे ही करते रहेंगे। हम किसी के लिए गलत नहीं बोलते हैं। जो जैसा करता है वो ऐसा वक्त ज़रूर आता है कि वो भरता ज़रूर है। और जनाब, ये जनता है, ये बड़ी बड़ी सियासतों को, यानी ये कहेंगे बड़ी बड़ी सरकारों को गिराने में माहिर है, तो हम लोग क्या, हम तो एक छोटे से हैं, यानी हम तो एक छोटी सी पत्रकार हैं, हम अपने आप को कुछ भी नहीं समझते हैं, हम तो छोटे से पत्रकार हैं, हम बहुत कुछ सीख रहे हैं, हम बहुत कुछ अभी सीख रहे हैं। धन्यवाद वानी इशफाक जी। रणदीप सिंह जम्वाल जी, जी रणदीप जी, आपने कौन सा कमेंट दिया है? जी जी, आपके साथ उस दिन 23 सितंबर को जो रिपोर्टर थे वो क्या बोल रहा था? मैम, आप सुनी थी वो बात, आपका क्या बोलना है? रणदीप सिंह जम्वाल जी, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। हमने आपको पहले भी कहा, अभी भी कहेंगे, आप सबकी हम बहुत इज्जत करते हैं, आप हमारे लिए बहुत ही मूल्यवान हैं। हमने जात पात धर्म के नाम पर ये पत्रकारिता नहीं की, ना ही शुरू की थी। हमने इंसानियत के नाम पर पत्रकारिता शुरू की थी और इसलिए की थी कि गरीब जनता की आवाज़ बने। राजनीति से उठकर, परे हटकर, जात पात से, धर्मों से परे हटकर, हमारे लिए एक ही धर्म सबसे बड़ा, वो है इंसानियत, और उसी पर हम चलते रहें, चाहे जितनी भी कठिनाइयाँ आएँ। हम किसी भी धर्म जाति के खिलाफ कभी ना बोलेंगे, ना बोलना चाहते हैं, ना कोई टिप्पणी करना चाहते हैं, क्योंकि हमारे एथिक्स हमें इस चीज़ की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देते हैं। और रणदीप सिंह जम्वाल जी, आपने जो सवाल किया, आपने सिक्के का एक पहलू देखा और अगर दूसरा पहलू कभी सामने आ जाता, मे बी बड़े दंगे हो जाते, कुछ अनहोनी हो जाती। उस समय भी आप लोग कहते कि मीडिया ने ये दंगे करवाए, मीडिया ने ही गलत काम करवाया। तो इसीलिए हम बेहतर है इस चीज़ पर ना ही बात करें तो बहुत अच्छा होगा। हर सिक्के के फिर से कहेंगे दो पहलू होते हैं, और अगर जिस दिन दूसरा पहलू सामने आ गया तो बहुत परेशानी हो जाएगी। तो इसीलिए हम बार बार शुरू से ही कहा, पहले भी हम कह चुके हैं मनदीप जी, रणदीप सिंह जी, कि नफरतों की दीवार फैलाना हमारा काम नहीं है। कई बार ऐसा भी होता है, हमें पत्रकारिता से हटकर भी कुछ काम करने पड़ते हैं, कुछ चीज़ों को हमें छुपाना पड़ता है, उन चीज़ों को जिससे जनता में आने से नफरतें होंगी, दंगे हो सकते हैं, फसाद हो सकते हैं। तो इसलिए वो काम हमें शोभा नहीं देता, ना ही हमने करना और ना ही टीआरपी की भूख है। भले ही हमें 10 व्यूज़ आए, भले ही हमें 1000 व्यूज़ आए, पर हमें इस बात की खुशी होगी वो हमारे अपने कमाए हुए हैं, हमारी जनता के प्यार है, हमारी जनता का आशीर्वाद है, तो वो उसी में खुश है। हमें लाखों की भूख नहीं है, हम यही कहेंगे, हमें ना ही लाखों की भूख है, ना ही हज़ारों की। अगर 500 भी हमारी जनता व्यूज़ आ रहे हैं, कई लोग कहते भी हैं जी इनका चैनल अनफॉलो कर दो, हम उनका भी धन्यवाद करते हैं और हाथ जोड़कर धन्यवाद करते हैं जी, आपका शुक्रिया जब तक आपने देखा, अगर नहीं देखेंगे तब भी हम आपका शुक्रिया करते हैं। और जो दो लोग देख रहे हैं, जो लोग हमें सपोर्ट कर रहे हैं, हम उनका भी तहे दिल से स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं, आपका भी शुक्रिया करते हैं। क्योंकि समाज में बड़े सारे लोग होते हैं जो फूट डलवाने का काम करते हैं, पर मसला ये होता है कि वो लोग बड़े कम होते हैं जो समाज में एक दिशा देने का प्रयास करे, जो समाज में प्यार बटोरे, जो समाज को जोड़ कर रखने का प्रयास करे, ना कि नफरतों की दीवारें फैलाकर एक टीआरपी के चक्कर में एक दूसरे को गिराने का प्रयास करे। और ये निश्चय है और तय है, जो दूसरों को गिराने, गिराने का प्रयास करता है तो भगवान उसे पहले ही गिरा चुका होता है। ये आप भी जानते हैं, ये हम भी जानते हैं, और सत्य के आधार पर ये बातें हम आपको कह रहे हैं।
बिल्कुल ठाकुर शिव जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा। ठाकुर जी, मैडम, पब्लिक को दोनों साइड दिखाई करो, it is humble request. बिल्कुल ठाकुर जी, शिव जी, हम जब भी अपनी रिपोर्टिंग करते हैं, हम उनमें ये ज़रूर कहते हैं कि दूसरा पक्ष अगर सुन रहा है उनके लिए भी वेलकम है, वो भी अपना वर्जन रख सकते हैं। तो आप खुद सोचिए, हम किसी के घर ज़बरदस्ती तो जा नहीं सकते। जब हम ये चीज़ बोल सकते हैं तो इसका मतलब उनके लिए भी वेलकम है। अब हम ये तो नहीं कर सकते उनसे फ़ोन नंबर लेंगे, उनको बोलेंगे आप आइए। हाँ, अगर किसी ब्यूरोक्रेट के साथ, किसी ऑफिसर या नेता के साथ अगर कोई जनता का कोई मसला होता तो उनको ज़रूर पूछने का हम अधिकार रखते हैं, क्योंकि वो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। पर हाँ, किसी को पर्सनल हम फ़ोन अगर करेंगे, कल को वही लोग हमें परेशान कर देते हैं। तंदुरुस्ती दे भगवान। बिल्कुल शौकत अली जी, क्यों लग रहा है कि मुझे आपको कोई परेशानी है, क्लियर बताओ, मैं हेल्प करता हूँ। इसी ठाकुर जी, आपका धन्यवाद है। देखिए, परेशानियां तो हर एक इंसान को हैं, आपको भी होंगी, जो इस समय में देख रहे हैं उनको भी होंगी। तो परेशानियां तो ज़िंदगी का एक हिस्सा है। तो मज़ा तो तब है अगर परेशानी को खुद ही हैंडल किया जाए, क्योंकि दुनिया में, संसार में कहते हैं बहुत गम है, अपना गम देखा तो दूसरों का गम देखा तो अपना भूल गया। ऐसी कोई भी परेशानी नहीं है। जो समाज में चल रहा है उससे ज़रूर हम परेशान हैं, क्योंकि हमारी जो the caste belong to warrior sword is identify our. Mohinder Singh ji, देखिए, हर एक धर्म की अपनी मान्यता है, हर एक कम्युनिटी की अपनी मान्यता है, हम उसे बिल्कुल भी टिप्पणी नहीं करेंगे, बिल्कुल भी उस पर कुछ नहीं कहेंगे। और ख़ास करके अपने वीडियो में, अपनी रिपोर्टिंग में तो हम बिल्कुल भी ऐसा नहीं करेंगे। पर हाँ, जब किसी की गरिमा की बात होगी, वो ज़रूर बात हम करेंगे, क्योंकि ये चीज़ें की हम बात बिल्कुल भी ना करेंगे, ना करना चाहेंगे। तो बेटर है ये चीज़ें जिस तरह से हो रही हैं। बिल्कुल आपने कहा कि history, Rajputana caste belongs to warriors and sword is identify our. तो महेंद्र जी, ये दोराहे कोई नहीं है और ना ही हम इस पे आपको हम सबूत कोई दे सकते हैं, ना आप हमें सबूत देके, ना हमने मांगा आपसे सबूत, ना हम कह रहे हैं कि इसे पढ़नी है। जिनको पढ़नी है उन्होंने पढ़ी है और हमने भी पढ़ी हुई है, हमें भी किसी को ये चीज़ बताने की ज़रूरत नहीं है। और जो आप इस समय देख रहे हैं, यानी कि अपने अपने व्यूज़ है, अपने, ये हम बार बार यही कहते हैं, हर एक धर्म का, हर एक कम्युनिटी का अपने अपने रीति रिवाज हैं, तो हमें कोई अधिकार नहीं है उन पर टिप्पणी करने का। पर हाँ, जब कभी ऐसे हालात हो जाते हैं, कई बार ऐसा भी हो जाता है कि जो हम देखते हैं वो सही नहीं होता, जो हम सुनते हैं वो भी सही नहीं होता, तो इन चीज़ों पर भी ध्यान हमें रखना चाहिए कि ज़रूरी नहीं जो आप देख रहे हैं वही सच हो। राजेंद्र सिंह जी, आपने लिखा कि 23 तारीख को मीडिया वालों के साथ जिन लोगों ने बदतमीजी की उनका क्या हुआ? मैं विक्रम सिंह जवाल जी, विक्रम जी, हमने तो ये नहीं कहा कि आपने, हमने तो इस पर कोई टिप्पणी नहीं की। आप बोल रहे हैं, ऐसा बोल रहे हैं कि परेशानी क्यों, ऐसा तो हमने कुछ नहीं बोला। और ये आप भी जानते हैं, from the very first day हमने कवर करते थे और एंड तक हमने कवर किया है। ये आप भी बड़ा अच्छी तरह से ये ज़रा हिस्ट्री पढ़ें और थोड़ा मीडिया का सही मतलब यूज़ करें। चलिए विक्रम जी, आपको शायद हमसे ज़्यादा पता है, हम ये नहीं कहेंगे, हमें पता हमें अपना काम क्या है। जिस तरह से हम आपके काम में कभी दखल नहीं देते, तो मीडिया का काम हमें पता, आज से नहीं कर रहे हैं हम, आज से लगभग पिछले 6-7 साल से काम कर रहे हैं और हमें पता है किस तरह से हमें काम करना है। आहिस्ता आहिस्ता हम भी बहुत कुछ सीख रहे हैं और सीख कर ही आगे अपनी पत्रकारिता करेंगे अब हम, क्योंकि अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत कुछ जनता भी हमें सिखा देती है, आप लोग भी बहुत कुछ सिखा रहे हैं और हम सीख भी रहे हैं। ऐसी बात नहीं है, इंसान मरते दम तक सीखता है। और बाकी ये चीज़ रही है कि इन चीज़ों को जितना आप सोच रहे हैं कि जिस तरह से इस तरह से मोड़ेंगे या इस तरह से तरोड़ मोड़ कर, और जो लगातार सोशल मीडिया पर, हम भी ये पूछेंगे, विक्रम सिंह जम्वाल जी से भी ये पूछेंगे, आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, जो सोशल मीडिया पर चल रहा है क्या वो भी सही है? अब ये भी बताइए, हम आपसे पूछते हैं कि सोशल मीडिया पर जो चल रहा है वो क्या बिल्कुल सही है? अगर एक गलती करता है, दूसरा अगर गलती करता तो सारे गलतियों पे गलतियां करते जाते, तो उसमें समाज में एक अच्छा मैसेज नहीं जाता। हम बार बार यही कह रहे हैं, क्योंकि बात अगर बढ़ेंगे तो बढ़ती जाएगी बात, इसलिए हम इस चीज़ पर बात ही नहीं करना चाहेंगे। हम बात करना चाहेंगे अपनी जनता की, जो वाकई एक बड़ा ही गंभीर मुद्दा है और जनता परेशान है। Thank you Mohinder Singh ji. बिल्कुल, you and media not cover third to fourth bridge where non-locals companies doing mining अपनी। जी जी, बिल्कुल हम करते आए हैं सर, हम करते भी रहे हैं। मैं कभी ऐसा देखा नहीं है। मुझे एक बताओ क्यों आप ऐसे हुए? आज तक मैंने कभी ऐसे देखा नहीं आपको। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने आपसे दो बार पूछा, 23 तारीख को जिन लोगों ने मीडिया वालों के साथ बदतमीजी की है। Thank you Kishore Singh ji. बिल्कुल, जो आप लिख रहे हैं, अपने अपने व्यूज़ हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं, हमें कोई आपत्ति नहीं। जो भी आप इस समय कमेंट लिख रहे हैं, हमें कोई उससे आपत्ति नहीं। आप लिखिए, एक बार क्या 10 बार लिखिए। अगर आपके लिखने से किसी को पब्लिसिटी मिलती है तो अच्छी बात है। हमारे चैनल वाले भी देख रहे हैं, आप दीजिए publicity, you are most welcome. जी बिल्कुल, असलम खान जी, देखिए ये बात थी जब अगर आपने ऐसी बात छेड़ ही दी है तो सबसे बड़ी बात, जो राजन सिंह जी हैं, युवा राजपूत सभा के प्रधान हैं, हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं। जब उनकी गलती ही नहीं थी, उन्हें कुछ पता नहीं थी, उसके बावजूद उन्होंने अपोलोजाइज किया, तो उन्होंने बड़प्पन दिखाया। और हम ये ज़रूर कहेंगे कि कुछ लोग उसका भी गलत मतलब ले रहे हैं कि उन्होंने बड़प्पन दिखाया, हम उनकी इज्जत करते हैं, तो बात वहीं ख़त्म हो गई है, इसमें कोई भी आगे बढ़ाने की बात नहीं है। अरे परिवार में भी झगड़े हो जाते हैं, तो इसका इस डजंट मीन कि हम उस झगड़े को लेकर तूल देते रहें। तो बस सोशल मीडिया पर, क्या कभी अपने परिवार के झगड़ों को हमने सोशल मीडिया पर डिस्कस किया है? नहीं किया ना। तो ये समाज भी एक परिवार की तरह ही है, तो हमें उसी तरह से लेना चाहिए जिस तरह से हम अपने घरों के मसलों को लेते हैं। तो यही चीज़ें होती हैं कि अगर हम इसी चीज़ों को, घर, यानी परिवार ही एक समाज परिवार की तरह होता है, आप हमारा परिवार है, हम आपका परिवार है। अगर हम उन्हीं चीज़ों को लेकर लड़ते झगड़ते रहेंगे तो दुश्मन तो वैसे ही चाहता है कि यहाँ पर ऐसे ही होता रहो, यानी दुश्मन तो खुश होते होंगे कि थैंक यू अल्ताफ हुसैन जी, कि यही दुश्मन तो खुश होते होंगे, ये आपस में ही लड़ लड़ के इनकी हालत ख़राब है तो हम क्या करेंगे, यानी उनको मौका ही क्यों देना। बाकी गलतियां हर एक इंसान से होती हैं, तो माफ़ी मांगने वाले से माफ़ करने वाला बड़ा होता है। तो यही सबसे बड़ी बात थी कि ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप सोच रहे हैं। जो राजन सिंह जी हैं, वो भाई हैं हमारे, हम उनकी आज भी इज्जत करते हैं। उन्होंने जब कुछ किया नहीं तो हम क्यों झूठ मूठ उनके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगाएं। उन्होंने ऐसी कोई भी बात नहीं की, उल्टा उन्होंने हालात को संभाला है, उन्होंने सिचुएशन को संभाला है। तो इसीलिए ये कहेंगे जिसने अच्छा काम किया हम ज़रूर उनके लिए अच्छा ही बोलेंगे, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। तो सबसे बड़ी बात हम फिर से कहेंगे कि थैंक यू विक्रम सिंह जी, बहुत शुक्रिया आपका बहुत बहुत, कि हम यही कहेंगे कि कोशिश यही कीजिए कि घरों की बात घरों तक ही ख़त्म हो जाए, कि अगर समाज में जिन चीज़ों को लाने से अगर बदनामी हो या नफरतें फैलें तो ऐसा काम हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। हमें ऐसा काम करना चाहिए, एक ब्रिज का काम करना चाहिए ताकि आम जनता में हम प्यार बांटें, आम जनता में हम अच्छी सोच बांटें। तो यही एक पत्रकार का भी ड्यूटी होती है और कोशिश करेंगे हम अपनी जनता की उम्मीदों पर पूरा खरा उतरने के लिए। और हो सकता है कई लोग ऐसे भी उस वक्त इस मौके का फ़ायदा उठाएं ताकि खलल पड़े, कई आपसी मतभेद हो जाए। तो हमें भी समझ बूझ से काम कर लेना और उन लोगों को भी समझ बूझ से काम लेना है कि ऐसी चीज़ें ना करें ताकि आने वाले समय में ये चीज़ें एक बड़ा, यानी कि बड़ी परेशानी बनकर सामने आए। तो हम उम्मीद करते हैं जो भी अभी तक हमने आपसे कहा, जो भी इस समय आपके व्यू हमने आप तक रखे, क्योंकि आप हमारा परिवार, हम बार बार ये बोलते हैं कि आप हमारा परिवार है, हमारे ये मैटर नहीं करता कि आप कहाँ से हैं, आप किस जगह से हैं, किस कास्ट से हैं, किस धर्म से हैं, हमारे लिए आप सब बराबर हैं। चाहे कोई गरीब है, चाहे कोई अमीर है, it doesn't matter for us। हमारे लिए बिल्कुल भी ये चीज़ें मैटर नहीं करती हैं और हम इन चीज़ों में बंटना भी नहीं चाहते हैं। हम ये जानना चाहते हैं कि हमारी जनता खुश रहे, हमारी जनता के किस तरह से हम उनकी मुद्दों को प्रशासन और सरकार कर लाएं। यानी तभी हम लोग पीछे हैं कि हम इसी चीज़ों में पड़कर एक दूसरे की नफरत का शिकार होकर लड़ाई झगड़ों में पड़े रहते, तभी हमारा जम्मू का आज तक भला नहीं हुआ है। बार बार हम यही कहेंगे। तो इसीलिए हम कहेंगे कि हमें ये चाहिए कि हम डेवलपमेंट की बात करें, हम बेरोजगारी की बात करें, हम जनता की परेशानी, महंगाई की बात करें, इन मुद्दों पर बात करें, जो जनता चाहती है उन मुद्दों पर बात करें, तभी जाकर कहीं ना कहीं हमारा समाज खुशहाल होगा, हमारी जनता खुशहाल होगी। उनको लगेगा वाकई ये लोग कहीं ना कहीं, ये लोग तो हैं मीडिया कर्मी जो हमारी बात को आगे ला रहे हैं, समाज में कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी बात को आगे ला रही हैं। तो ज़रूर जो कुछ लोग डेली वेजर्स भी हमारे भाई हैं, आप आवाज़ कह रहे हैं उठाने के लिए, हम अपने डेली वेजर्स भाइयों के लिए भी कहेंगे, भाई बहनें जो भी हैं, हम अपने होमगार्ड्स की भी आवाज़ उठाएंगे, हम एसपीओज़ की भी बात उठाएंगे, हम अपने एमजी नरेगा की भी बात उठाएंगे, हम ऑल जम्मू रिजर्व बेस्ड कैटेगरी की आवाज़ भी उठाएंगे। हम हर एक की आवाज़ उठाना चाहते हैं और उठाएंगे हम आवाज़, हम उठाते रहेंगे। जो भी नेता होंगे, जो भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनसे भी सवाल करते आएंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में भी हमारी जम्मू की जनता फिर से कहेंगे, जम्मू कश्मीर की जनता मिलकर हमारे डेली वेजर्स के लिए आवाज़ उठाए, ताकि हमारे डेली वेजर्स की आंखों में एक जो उम्मीद की किरण जागी है हम लोगों के लिए, वो उम्मीद की किरण कहीं ना कहीं कामयाबी उनको दिलवाए, उनका उनका अधिकार दिलवाए। क्योंकि कहते हैं एकता में बल है। एकता दिखाई तो हमारे जनता ने, हमारे एकता दिखाई तो महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी मिली। अगर एकता नहीं होती तो छुट्टी मिलना तो बहुत ही मुश्किल था। तो इसीलिए इसी तरह आगे भी एकता दिखाइए, ताकि आने वाले समय में और भी जनता के मुद्दे हैं, लड़ाई झगड़ा भूल जाइए, एक दूसरे को ट्रोल करना भूल जाइए, एक दूसरे पर टिप्पणियां करनी भूल जाइए। यानी अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हैं? अगर टाइम वेस्ट करना है, अच्छी जगह में करिए, अच्छे काम में करिए, ताकि लोग आपको याद करें। उससे किसी को तो फर्क नहीं पड़ेगा, पर आप खुद एक्सपोज हो जा रहे हैं सोशल मीडिया और मीडिया के माध्यम से। और कुछ महिलाएं भी, हम ये भी बड़ी एक विडंबना की बात है कि चलिए कुछ तो लोग करें, पर महिलाएं भी इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। वो कह रही हैं हम क्यों पीछे रहें भाई, हम भी कमेंट करते जाएं, यानी इस तरह के कमेंट कर रही हैं। ऐसा मत सोचिए, किसी के लिए जब आप कुछ कहेंगे, अगर किसी के लिए गलत सोचेंगे या गलत करेंगे, वो ऊपर वाला सब देख रहा है, हम उस पर ज़रूर विश्वास करते हैं, तो उसने पहले ही आपके लिए बुरा सोच दिया होता। अगर आप किसी के लिए अच्छा सोच रहे होते, उस ऊपर वाले ने पहले ही आपके लिए अच्छा सोच के रखा होता। तो बी यूनाइट, कोशिश कीजिए इस एकता को बनाए रखिए, इस भाईचारे को बनाए रखिए। बार बार यही कहेंगे कि परिवार में भी मतभेद होते हैं, पर क्या आप लोगों ने कभी परिवार की बातों को सोशल मीडिया पर वायरल किया है? तो नहीं किया ना, फिर ये फर्क क्यों? यानी अगर आप समाज को एक परिवार की तरह समझेंगे तो हम उम्मीद करते हैं समाज में जितनी भी बुराइयां हैं, जितनी भी त्रुटियां हैं और जितने भी ऐसे लोग जो भाईचारे को तोड़ने का प्रयास करते हैं, उनके मुंह पर एक जोरदार तमाचा होगा। और हम उम्मीद करते हैं जो भी जनता हमें इस समय देख रही है, वो जरूर इस तमाचे को उन लोगों के मुंह पर जरूर मारेंगे, चाहे वो पत्रकार हो, चाहे वो आम जनता हो, चाहे वो किसी संगठन से हो, चाहे वो किसी सियासी पार्टी से हो। इस समय भी लगातार प्रयास किए जा रहे हैं, यानी अपनी ही फ्रेटर्निटी के खिलाफ आप जा रहे हैं, अपनी फ्रेटर्निटी को बदनाम करने का प्रयास करेंगे। अरे जनाब, जो अपनी फ्रेटर्निटी का नहीं, वो किसी संगठन का, किसी सियासी पार्टी का, किसी गरीब का क्या होगा? ये मेरा सवाल होगा आज के लिए, और हमारी जनता इस पर जरूर जवाब देगी। और जो भी समय हमें देख रहे हैं इस वीडियो पर, अपने कमेंट, अपने सुझाव जरूर दीजिए। अगर आप चाहते हैं हम और भी कोई इस तरह की चीजें लेकर आपकी जनता के सामने आए, तो अपनी क्वेरी जरूर हम तक रखिए। हम किसी को के लिए, यानी ये कहेंगे, हमारे लिए कोई जाति, धर्म, अमीर, गरीब, कुछ भी मायने, हमारे लिए सबसे ज्यादा मायने रखता है इंसानियत का धर्म, और वो धर्म सबसे बड़ा है। उसे भगवान, उसे माता रानी, उसे अल्लाह सब पसंद करते हैं, जो इंसानियत के धर्म पर चलता है, जो इंसानियत से प्यार करता है। नफरतों की दीवारों को तोड़ दीजिए, और जब आप नफरतों की दीवारों को तोड़कर जब समाज में निकलेंगे तो ज़रूर आपको भी प्यार मिलेगा। तो प्यार दीजिए, प्यार लीजिए, अच्छा सोचिए, अच्छा होगा। तो फिलहाल ये कहेंगे कि जो लोग सच के रास्ते पर चलते हैं, उन पर मुश्किलें तो उनको आती हैं। बिल्कुल मनु चिब जी, आप जो भी लिख रहे हैं बड़ा अच्छा लिख रहे हैं। हर किसी को हक है अपने कम्युनिटी के लिए बोलने का, अपनी कम्युनिटी के लिए अच्छा बोलने के लिए। अपने धर्म की इज्जत करिए, दूसरों की धर्म की इज्जत करिए, दूसरों की कम्युनिटी की इज्जत करिए, क्योंकि यही चीज़ें हैं हमारे समाज को, हमारे देश की सभ्यता है जो हमारे समाज को मजबूत बनाती हैं। आपका कहना है, क्या कहना है इस वीडियो को ज़रूर आपने जो कमेंट दीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।